नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं धान की कुछ ऐसी वैरायटियों के बारे में जो बहुत ही कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती हैं। बहुत सारे किसान भाइयों का एक ही सवाल है कि सर, धान की कुछ ऐसी वैरायटियों के बारे में जानकारी दीजिए जो कि काफ़ी कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाए, लगभग 100 से 110 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाए, जिससे वह अपनी धान की फसल को जल्दी से जल्दी ले सके और उसके बाद जो वह नेक्स्ट फसल लगाना चाहते हैं उसको समय पर लगा सके। आज की इस वीडियो में हम आपको धान की तीन ऐसी वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं किसान भाइयों, जो कि लगभग 100 से 110 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है और काफ़ी बढ़िया और अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। इस वीडियो में हम इन वैरायटियों की पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं यह वैरायटी कितने दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है, साथ ही साथ आपको इसकी बेरन कब डालनी चाहिए, बेरन के लिए कितना बीज लेना चाहिए, किन किन राज्यों में आप इनकी बुआई कर सकते हैं, पैदावार कैसी है, एक बाल में दानों की संख्या कितनी होती है, कल्लों की संख्या कितनी होती है प्रति पौधा, सभी चीज़ों के बारे में हम विस्तार रूप से आपको जानकारी देने वाले हैं। इसके लिए आपको हमारे इस वीडियो को पूरा देखना होगा और अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि उनका भी फ़ायदा हो जाए। साथ ही साथ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं धान की कुछ ऐसी वैरायटियों के बारे में जो कि लगभग 100 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की सबसे पहली वैरायटी है जो कि बहुत ही कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है, इसका नाम है श्री राम रेशमा। या श्री राम कंपनी की बहुत ही बेहतरीन धान की वैरायटी है जो कि लगभग 100 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस वैरायटी की फसल अवधि के बारे में। तो किसान भाइयों, धान की यह वैरायटी लगभग 100 से 115 दिन के अंदर पककर तैयार हो जाती है। इसकी अगर आप बेरन डालना चाहते हैं तो इसकी बेरन आप लगभग 1 मई से लेकर 25 मई 30 मई तक डाल सकते हैं। दोस्तों, इस वैरायटी की बेरन लगभग 20 से 25 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। बेरन डालते समय बीज को संशोधित जरूर कर दीजिएगा, जिससे आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा जमाव देखने को मिले। किसान भाइयों, इस वैरायटी को अगर आप एक एकड़ खेत के लिए लगाना चाहते हैं तो लगभग आपको 6 से 7 किलोग्राम बीज लेकर इसकी बेरन डालना चाहिए।
दोस्तों, अगर हम बात करें इस वैरायटी को आप किन किन राज्यों में लगा सकते हैं, तो इस वैरायटी की बुआई आप उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड इन तमाम राज्यों में कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया और अच्छी वैरायटी मानी जाती है। सिंचाई के बारे में बात करें तो लगभग दो से तीन सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। प्रति पौधा कल्लों की संख्या लगभग 22 से 25 तक देखी जाती है। किसान भाइयों, एक बाल में आपको ढाई सौ से 280 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। इसकी जो बाल होती है वह काफ़ी लंबी होती है। दानों जिसके जो दाने होते हैं वह आपको काफ़ी चमकदार, बोल्ड यानी कि बड़े-बड़े, चमकदार और मीडियम साइज़ के होते हैं। काफ़ी लंबे नहीं होते, हल्के से मोटे होते हैं और मीडियम साइज़ के होते हैं और चमकदार होते हैं। साथ ही साथ इसका जो चावल होता है वो भी खाने में काफ़ी बड़े और अच्छा होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इस वैरायटी में रोगों और बीमारियों के बारे में, तो किसान भाइयों रोग प्रतिरोधक क्षमता भी काफ़ी बढ़िया और अच्छी होती है। इस वैरायटी में रोग लगने की संभावना भी बिल्कुल ना के बराबर होती है, रोग भी देखने को नहीं मिलता है। अब चलिए बात कर लेते हैं पैदावार के बारे में। तो किसान भाइयों, आपको यह धान की वैरायटी लगभग 25 से 28 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार निकाल कर देती है। काफ़ी बढ़िया और अच्छी धान की वैरायटी यह मानी जाती है। किसान भाई इस वैरायटी को लगाना पसंद करते हैं। अगर आप भी इस वैरायटी को लगाएंगे तो आपको निश्चित रूप से काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की दूसरी वैरायटी है जो कि बहुत ही कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है, वो है जेके कंपनी की जेके जेट। किसान भाइयों, ये एक बहुत ही अर्ली मैच्योरिटी वाली धान की वैरायटी है जो कि बहुत ही कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है। अगर हम बात करें इस वैरायटी की फसल अवधि के बारे में, तो दोस्तों धान की यह वैरायटी मात्र 105 से 110 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। इसकी बेरन भी आप लगभग 1 मई से लेकर 25 मई 30 मई तक डाल सकते हैं। बेरन लगभग 20 से 25 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। दोस्तों, अगर हम बेरन का समय निकाल दें तो धान की यह वैरायटी मात्र 70 से 80 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। रोपाई के बाद से 70 से 80 दिन ही मात्र इस वैरायटी को लगता है और पैदावार भी काफ़ी बढ़िया और अच्छी देती है। पैदावार के बारे में बात करें तो लगभग आपको यह वैरायटी 22 से 25 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार निकाल कर देती है। किसान भाइयों, धान की वह सभी वैरायटियाँ जो कि काफ़ी कम समय अवधि के अंदर पककर तैयार होती हैं, उनकी पैदावार थोड़ी सी कम होती है, इसलिए इस वैरायटी की जो पैदावार है वह लगभग 22 से 25 कुंटल प्रति एकड़ तक ही देखने को मिलती है। अगर हम बात करें इसके पौधे की लंबाई के बारे में तो इसका जो पौधा है वह लगभग 90 से पंचानवे सेंटीमीटर तक होता है। प्रति पौधा आपको जो कल्लों की संख्या देखने को मिलती है वह 15 से 18 होती है। बाल की जो लंबाई होती है वो लगभग 22 से 24 सेंटीमीटर तक होती है। किसान भाइयों, और एक बाल में आपको लगभग 250 से 260 दाने 270 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। दाने से काफ़ी महीन होते हैं और काफ़ी शाइनी ग्रीन होते हैं, यानी कि चमकदार होते हैं। और दोस्तों, इसकी जो बाल होती है वो काफ़ी गजीन होती है, यानी कि लटकी हुई रहती है। इसकी जो जड़ें हैं स्टेम है, वो काफ़ी मजबूत होती है, जिससे तेज़ हवा या ख़राब मौसम में या जो धान का पौधा है वो गिरता नहीं है। इस वैरायटी की बुआई आप लगभग सभी राज्यों में कर सकते हैं किसान भाइयों। सिंचाई इसमें लगभग दो सिंचाई तक करनी पड़ती है और काफ़ी बढ़िया और अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की तीसरी वैरायटी है वो है पान कंपनी की पान चौबीस तीस। किसान भाइयों, ये भी धान की उन वैरायटियों में से एक है जो कि काफ़ी कम दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है। यह भी एक अर्ली मैच्योरिटी वाली धान की वैरायटी है जिसकी फसल अवधि मात्र 105 से 110 दिन की होती है। दोस्तों, इस वैरायटी की अगर हम बात करें पौधे की लंबाई के बारे में तो पौधा इसका थोड़ा लंबा होता है, लगभग 110 सेंटीमीटर तक देखने को मिल जाता है। इसकी बाल की लंबाई भी काफ़ी अधिक होती है, 28 से 30 सेंटीमीटर, और इसकी पैदावार भी काफ़ी अधिक है। किसान भाइयों, धान की यह वैरायटी आपको 28 से 30 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार निकाल कर देती है। अभी तक हमने आपको जितनी भी वैरायटी बताई है कम दिनों वाली, उन सभी में से सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटी यही है पान कंपनी की पान चौबीस तीस। काफ़ी बढ़िया और अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। इसके जो दाने होते हैं वह मीडियम बोल्ड साइज़ के होते हैं। अगर आप इस वैरायटी की बेरन डालना चाहते हैं तो लगभग आपको छः से सात किलोग्राम बीज लेकर एक एकड़ खेत के लिए बेरन डालना होगा। बेरन लगभग आप इसकी मई से लेकर यानी कि एक मई से लेकर तीस मई तक डाल सकते हैं। बेरन लगभग लगभग मान के चलिए तो 20 से 25 दिन 30 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। बेरन डालते समय बीज को संशोधित करना मत भूलिएगा, जिससे आपको बढ़िया और अच्छा जमाव देखने को मिले। किसान भाइयों, रोपाई के बाद अगर हम बात करें तो यह लगभग यह वैरायटी जो है वह मात्र 80 से पचासी दिन के अंदर तैयार हो जाती है। पैदावार के मामले में भी यह अन्य वैरायटी को पिछाड़ देती है। इसकी जो पैदावार है वह आपको अन्य वैरायटी जो धान की उपलब्ध मार्केट में जो लगभग 110 दिन के आसपास पककर तैयार होती है, उनकी तुलना में यह आपको 15 से 20 परसेंट अधिक पैदावार निकाल कर देती है। इसके जो चावल के दाने होते हैं वह काफ़ी बढ़िया होते हैं, चमकदार होते हैं, खाने में स्वादिष्ट होते हैं। इसका जो धान होता है किसान भाइयों वो काफ़ी लंबा होता है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है, हल्का सा मोटा होता है। और अगर हम बात करें इसमें रोग के बारे में तो रोग प्रतिरोधक क्षमता, बीमारियां भी इसमें नहीं लगती हैं। काफ़ी बड़े और अच्छी वैरायटी मानी जाती है। हालांकि इसमें आपको दो से तीन सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है और आप इस वैरायटी की बुआई लगभग सभी राज्यों में कर सकते हैं और अच्छी पैदावार उठा सकते हैं। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो का बनाने का मकसद हमें यही था कि हम आपको कुछ ऐसी वैरायटियों के बारे में जानकारी दें जो लगभग 100 से 110 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाए, जिससे कि आप धान के बाद जो भी नेक्स्ट फसल लेना चाहते हैं उसको समय पर ले पाए और अच्छी पैदावार ले सकें। दोस्तों यार एक कुछ धान की ऐसी चुनिंदा वैरायटियाँ जो लगभग 100 के दिन के आसपास पककर तैयार होती हैं।
वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सी बात ज़्यादा अच्छी लगी या आपका कोई सुझाव है या आप किसी वैरायटी के बारे में जानकारी चाहते हैं तो ज़रूर पूछें।